असलाम एकुम कैसे आप साब वीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे आपकी द्वाउं से अलहंद लिल्ला मैं भी अच्छा हूँ शुक्र आला का सो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं पिसी सी के बारे में यानि के पुलस क्रेक्टर से डिव केड़ यह सवाल काफी ज़ यह वाला पिसी सी वो है जो एक दफ़ा से चक्कर लगा के आ चुक है और इसने भाई के फिंगर दिलवा दिया इसका मतल़ है मेरे हाथ में जो पीसी सी है यह हंड़ट टेन परसेंट जो है राइट है मैं इसलिए आपके सामने यह वीडियो बनाने लगा हूँ क्योंकि मु मुझसे अच्छा गाइड आपको गार दे सो बात को शुरू करने से पहले अगर किसी भाई ने बात करने हो इस्टागाम पर राबता का सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब लास वीडियो को लाइक गरूर कर दिया करें और प्लीज रिक्वेस्ट है कि चैनल को एक दफ़ा वि रिप्लाइ लाजमी करूंगा अब दस बर भी पूछो कि मैं रिप्लाइ लाजमी करूंगा लेकिन थोड़ी सी कदर गर्जे मेरे टाइम की रिक्वेस्ट है आपसे बात को शुरू करते सबसे पहली चीज जो उनके बारे में बात करते जो पुर्तगाल में ने आना चाहते ह और वह यह बात करते हैं हम पुर्तगाल में ने आएं तो हम्में प्पर संब्स करवाने के साथ सर पीसिसी संब्स करवानी चाहिए यहां नहीं लीए तो मैं पहले बहारा हुँ शाटली बात करते हैं या नहीं थो भाइ कहते है यहाँ से लेकर हम PCC लेकर तो छे मनत बाद झो इस और छते हैं जो श्यम्स भाद करते हर यह तो यह नह चाले गरेंगे तो यह में बाद उनके लिए बताने लिगाँ ठीक है नेक्स टेप आजाते हैं पुर्दिगाल ने आपको अपनी कंटरी के पिपर देने है तो वो पहले एक दफ़ा बन्दे को ऐ टुजेड चेक कर लेते हैं के यहीं यह बंदा जो अपनी country छोड़ के यहां पे आप यह पीछे कोई जगडा तो नहीं है कोई ऐसी फाइट या ऐसा लड़ाई जगडा यह ऐसा कुई पंगा तो नहीं है जिसके वज़ा से अगर हम इसको अपनी country के पिपर दे तो बाद में इसका मुद्धा वहां पे भ करना चाहते हैं कि आप इसी में आ जाती है अगर वह पुलस वाले आपकी कंट्री वाले यह आपको PCC बिलकुल किलियर देते हैं यहां पर इसमे कोई मसला मसाहिल नहीं है कोई ऐसा केस नहीं है यह आपका 110 परसेंट पॉजिटीव है तब आपके फिंगर हो गया अद्रवाइस नहीं हो गया अगर PCC जहरी सी बात है आपको भी पता चाल जाता है अगर आपकी PCC के ऊपर कोई मसला मसाहिल है या तो पुलस वाले वो लिख के बेह देते हैं आपको भी पता चाल जाता है कि हाँ फ्लास साल में मैंने फ्लाप पंगा किया था तो मसला मसाहिल बन भी सकता है PCC में लेकिन ऐसा ब पर किरियर होंगे otherwise reject होने के chances हैं तो सबसे पहली बात तो आ जाती है कि यहां पर जब आप आ जाते है तो आपको ज़रूरत जैदा तार उस वक्त होती है PCC की जब आप finger देने के लिए सेफ में जाते हैं अब यह आप कहते हैं कि बाइचन हमें कैसे बता चलेगा तो डेट चलती है जैसे मैं काफी ज़्यादा वीडियो बता चुका हूं डेट चलती है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस जब आपको पता है कि मेरी फिंगरूंवाली डेट मेरे पेपर समड़ करवाने बारे डेट दस है तो आपको पता चाल जाएगा उदर पेस्बूक के ऊपर काफी ज़्यादा पेज बनीवा है पुर्त गाल में काफी ज़्यादा लोग रहे है वह आपको बताते रहते हैं कि आज चार चाल रही है पांच चाल रही है छे चाल रही है साथ आपको पते चार रही है तो आप अपने पेपर कंप्लीट करना शुरू कर दे तो सबसे पहली बात तो आपने लिखवाना होता है यहां पर जाके अपनी पर पाकिस्तानी हो तो मुझे पाकिस्तान के बारे में ज्यादा बत है तो इसलिए मैं पाकिस्तान की बात करूंगा अब पाकिस्तानी अमबैसी में चले जाए शायद इंडियन का भी यही हिसाब है कि इंडियन का कंफर्म नहीं बताओंगा क्योंके ऐसी मैं लंबी-लंबी छोड़ू उसका फाइदा नहीं है तो आप लोग अपनी अमबैसी में जाएं ठीक है यह बायो डेटा पर लिखा हो तो वहां पर जा के आपने उनको बोलना है कि मुझे अथार्टी लेटर चाहिए ठीक है तो आपका पासबोर्ट लेंगे ठीक है जिस बंदे के नाम पे आपने बेजने है यह बात को यहां पे दिमाग में अच्छी तरह आपने बिठा के रिखना है कि आपने वालत साब या अथार्टी लेटर जो है वो लिख के बेज सकते हैं लास्ट अम एक बाई ने अपने कजन के नाम पे लिख के बेजा वह उन्होंने रजेक्ट कार दिया उनका नहीं चला अथार्टी लेटर उसके 60 योरो जायांगे अथार्टी लेटर जो होता है वो आपने अपने खुनी रिष्टे के नाम पे लिख के बेजना है ठीक है उसके लिए आपका पास्पोर्ट चाहिए ठीक है जिस भाई के नाम पे आपने बेजना है उसका फोटो कापी सोरी आईडी काड़ की फोटो कापी मांग लिए उन्होंने ठीक है आपका पास्पोर्ट मांग लिए प्लस में वह 9 योरो मांगते हैं बाई कहते हैं तकरीबर 20-25 मिन्ट लगे हैं और मेरा अथाटी लेटर कम्प्लीट हो गया उसके बाद अब बार जाती दूसरी बारी कि उसने पाकिस्तान अगर बेजने तो किसी भी पोस्ट के थ्रू बेज़ेगा तो I think कि उसके 60 योरो लगती है लास हो गया बाप हो गया उसके नाम पर बेजना ठीक है उसके बाद आपका पाकिस्तान वह 30 लेटर चला जाते है आपका वह पुलिस लेके जाते है और उनसे बहुत देथाना जो करीब है आपका ठीक है वहां पे जाके उन्होंने कहना होता है कि हमें PCC चाहिए उनके पुलिस टीक है तो वह आपको बना गये देते है उसके उपर लिखते है पелी बात उसके बाद आपका पास्पोरट का नमबर डेट आअव बालसाब का नाम ठीक है प्लास में आपका अड्रेस लिखा जाते है ठीक है हर चीज अनुन्होंने लिख क्तर है या मोरहें लगाई हुई ह है तो आपने planning उसे हिसाब से करनी है अगर मैं अभी से start करूँ तो मेरा यहां तक आ जाना है और जा मैंने से सेफ में जाना है तो यह वाइलड होना चाहिए सम्टाइम ऐसा भी होता है हुआ भी है काफी जारे एक महीना दो महीने के साल के अबिपरे विडिया पी-छी से साल के सन्टर मे भान पहसी साल चलेंगे अब वहां से आप खाने में जाके अपना PCC ले आए उसके बाद उसने आपने टेस्ट करवाना होता है जैरी आफसे टेस्ट करवाना होता है उसके बाद फोरन अफ एर आफसे टेस्ट करवाना होता है और वहां से फिर आपने पुर्तगाल में मगवाना होता है एक बात आपने लाजमी याद रखनी है कि जब पुर्तगाल में आ जाता है तब आपने किसी भी वकील से ये ट्रांसलेट लाजमी करवाना होता है ट्रांसलेट अगर आप नहीं करवाते है पुर्तगेशी लेंगव हुई है तो उन्होंने बोला है पहले इसको ट्रांसलेट करवा वकील की मोरे लगवा फिर हमारे पास ले के आईएगा अब मसला बन गया जो मेरे साथ बाई गया था उसके तो सारे के लिए थे उसके फिंगर भी बड़े इसली हो गये ठीक है अब जिसके ट्रांसलेट नहीं था उसको टैंशन भी यहां पर दुगनी टाइम भी वेस्ट हुआ फिर वकीलों के दक्के खाने पड़े आप अपनी प्लैनिंग पहले से कार ले कि यह पेपर अगर PCC बेरकाप मेरे पास है पुलस करेक्टर सेटिफिकेट तो पुर्दगाल में आते ही आपने किसी वकील को पैसे दे के उससे ट्रांसलेट करवा के प्लस में उसकी स्टेंप भी लगवान नहीं है ठीक है PCC के बा प्लस वीडियो को लाइक दूर कर दीजिया तो मिलते है नेक्स वीडियो के साथ दौव में याद रखना अलाफेस